वेलकम फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम देखेंगे नेक्स्ट लेवल जीके का सेट नंबर 12। दोस्तों यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है क्योंकि इस वीडियो में मैं जो भी प्रश्न लेके आया हूं वह एग्जाम में पूछा गया है और पूछे जाने की बहुत ज़्यादा संभावना है। और यह वीडियो क्यूज के माध्यम से होने वाला है। यह वीडियो में तीन सेकंड का आपको हर प्रश्न पर समय दिया जाएगा और उस समय अंतराल में ही आप प्रश्नों का आंसर करें और वीडियो के अंत में जरूर बताएं कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो चलिए मैं इस वीडियो को शुरू करता हूँ। आज का हमारा पहला प्रश्न है, भारत में चिश्ती सिलसिले को किसने स्थापित किया था? तो यह स्थापित किया गया था शेख मोइनुद्दीन चिश्ती के द्वारा। हमारा अगला प्रश्न है, किस वेद में सभा को नरिष्ट अर्थात सामूहिक वाद विवाद या अनुल्लंघनीय कहा गया है? तो यह कहा गया है अथर्ववेद में। हमारा अगला प्रश्न है, औरत नामक चित्र का चित्रांकन किसने किया? तो यह किया गया था रविंद्रनाथ ठाकुर जी के द्वारा। हमारा अगला प्रश्न है, वेल्ड किस प्रकार की घास भूमि के अंतर्गत शामिल की जाती है? तो यह शामिल की जाती है शीतोष्ण कटिबंधीय घास भूमि के अंतर्गत। हमारा अगला प्रश्न है, कौन सा मुगल शासक चित्रकारों का सबसे बड़ा संरक्षक था? तो यह था जहांगीर। हमारा अगला प्रश्न है, ताप युग्म तापमापी किस सिद्धांत पर आधारित है? तो यह आधारित है सीबेक के प्रभाव पर। हमारा अगला प्रश्न है, किसके शासनकाल में अजंता की गुफाएं निर्मित की गई? तो यह किया गया था गुप्त के काल में। हमारा अगला प्रश्न है, ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं? तो यह है टोटल दस मंडल। हमारा अगला प्रश्न है, सूफी सिलसिला मूलतः किस संप्रदाय से संबंधित है? तो यह संबंधित है इस्लाम धर्म से। हमारा अगला प्रश्न है, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल वह वायसराय कौन था? तो वह थे लॉर्ड केनिन। हमारा अगला प्रश्न है, बद्रीनाथ कहाँ अवस्थित है?
तो यह अवस्थित है कुमाऊं हिमालय में। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन एक पादप हार्मोन है? तो यह है साइटोकाइनिन, यह एक पादप हार्मोन है। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में किस महाद्वीप को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप कहा जाता है? तो यह कहा जाता है अंटार्कटिका महाद्वीप को। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी पर्वत चोटी संसार की दूसरी सर्वोच्च पर्वत चोटी है? तो यह है गॉडविन ऑस्टिन। हमारा अगला प्रश्न है, विश्व का चीनी भंडार या चीनी का प्याला के नाम से निम्न में से कौन सा देश जाना जाता है? तो यह जाना जाता है क्यूबा को। हमारा अगला प्रश्न है, काराकोरम पर्वत श्रेणी का पूर्व नाम क्या है? तो यह है कृष्णागिरी। हमारा अगला प्रश्न है, किस सिख गुरु ने फारसी में जफरनामा लिखा था? तो यह लिखा गया था गुरु गोविंद सिंह के द्वारा। हमारा अगला प्रश्न है, हरमुज जल संधि किन दो देशों को अलग करती है? तो यह अलग करती है ईरान एवं यूएई को। हमारा अगला प्रश्न है, आदि ग्रंथ किसने संकलित किया था? तो यह संकलित किया गया था गुरु अर्जुन देव के द्वारा। हमारा अगला प्रश्न है, इस्लामी रहस्यवादी आंदोलन को क्या कहा जाता है? तो यह कहा जाता है सूफी आंदोलन। तो दोस्तों यहीं पे हमारा यह वीडियो समाप्त होता है। आपने कितने प्रश्न सही किए हैं ये आप हमें कमेंट कर कर जरूर बताएं। तो अब मिलेंगे हम आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।